नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का हमारी खास पेशकश में। मैं हूं प्रीति सिंह। गुजरात और हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए आज फैसले का दिन है। जनता ने किसे दिया है सरकार बनाने का मौका, आज हो जाएगा साफ। गुजरात और हिमाचल विधानसभा चुनाव के लिए वोटों की गिनती यानी मतगणना का काम शुरू हो चुका है। गुजरात की एक सौ बयासी विधानसभा सीटों पर दो चरणों में हुए चुनाव का आज परिणाम आ जाएगा और ठीक आठ बजे से वोटों की गिनती का काम शुरू हो चुका है। दो हज़ार सत्रह के मुकाबले इस बार दोनों ही चरणों में हमने देखा था कि मतदान कम हुआ। पहले चरण में साठ दशमलव दो शून्य लोगों ने वोट डाला था, जबकि पांच दिसंबर को हुए दूसरे चरण में चौसठ फीसदी से कुछ ज्यादा मतदान हुआ था। अब मतगणना शुरू हो चुकी है, आज फैसले का दिन है। आखिर जनता ने किसे दिया है सरकार बनाने का मौका, ये कुछ ही देर में होगा साफ। हिमाचल प्रदेश की अगर बात करें तो अड़सठ विधानसभा सीटों के लिए बारह नवंबर को वोटिंग हुई और इस बार पिछहत्तर फीसदी से ज्यादा मतदान हिमाचल प्रदेश में देखने को मिला। हिमाचल प्रदेश में दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में पिछहत्तर दशमलव पांच सात प्रतिशत मतदान हुआ था। आपको बता दें कि छह विधानसभा और एक लोकसभा उपचुनाव के लिए भी आज मतगणना की शुरुआत हो चुकी है और मतगणना स्थलों के आसपास शांति व्यवस्था सुनिश्चित करने के लिए निषेधाज्ञा लागू है और आठ बजे से वोटों की गिनती का काम शुरू हो चुका है। तो कैसा क्या रहेगा रुझान और उसके बाद आएंगे नतीजे, किस तरह का विश्लेषण है, किस तरह से ये चुनाव खास है गुजरात और हिमाचल प्रदेश की अगर बात करें तो तमाम पहलू हैं चुनाव से जुड़े जिनका हम विश्लेषण करेंगे आज अपनी चर्चा के दौरान। मेरे साथ खास मेहमान, दो खास मेहमान स्टूडियो में फिलहाल मौजूद हैं। मेरे साथ पॉलिटिकल एडिटर बिजनेस स्टैंडर्ड की अदिति फडनिस जी स्टूडियो में मौजूद है। अदिति जी, बहुत बहुत स्वागत और शुक्रिया मेरे साथ चर्चा में जुड़ने के लिए। वरिष्ठ पत्रकार राकेश शुक्ला जी भी मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। राकेश जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत और शुक्रिया मेरे साथ चर्चा में जुड़ने के लिए। मेरे सहयोगी अखिलेश सुमन मेरे साथ जुड़ रहे हैं, अहमदाबाद में फिलहाल वो मौजूद हैं। अखिलेश सुमन, शुक्रिया आपका भी मेरे साथ जुड़ने के लिए। और शुरुआत पहले आप ही से करूंगी, पीछे हलचल दिखना शुरू हो गई है, आठ बजे से जो मतगणना का काम है वो शुरू हो चुका है। जरा बताइए, तस्वीरें दिखाइए, किस तरह से काम शुरू हुआ है, फिलहाल क्या सरगर्मियां चल रही हैं वहां?
देखिए प्रीति, मैं जहां खड़ा हूं ये अहमदाबाद का एक कॉमर्स कॉलेज है। उसी कॉमर्स कॉलेज में ये गिनती शुरू हुई है और यहाँ इस कॉमर्स कॉलेज पे जो छः सात विधानसभा हैं, उन सात विधानसभा के विधायक विधायकों के मतों की गिनती होनी है। इन सात में से एक नरोडा, दानी लिमडा, ठक्कर बापा नगर, दरियापुर, असरवा, बापूनगर और जमालपुर खड़िया। ये ये, ये जो सात विधानसभा क्षेत्र हैं अहमदाबाद के काफ़ी महत्वपूर्ण विधानसभा क्षेत्र हैं और इनमें कांटे की टक्कर है। कह सकते हैं कि कांग्रेस, बीजेपी और आम आदमी पार्टी भी दावा कर रही है कि वो भी बहुत टक्कर में है। उसके अलावा एआईएम, चूँकि मुस्लिम इलाके भी हैं इधर के, तो एआईएम भी दावा ठोक रही है। बीएसपी है, बीएसपी चूँकि दलित वोटों पर दावा करती है तो बीएसपी भी यहाँ है चुनाव मैदान में। तो इस तरह से कहा सकते हैं कि काफ़ी रोचक ये इलाके हैं। और हमारे पीछे जो है आप देख रहे हैं, ये इसके पीछे मतदान केंद्र सारे बनाए गए हैं। सुबह कह सकते हैं कि सात बजे से ही लोग आना जाना शुरू कर दिए हैं और सात बजे से लोगों का आना जाना शुरू हुआ। राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि आए, उनके एजेंट आए और उसके बाद मीडिया कर्मी भी हैं, अंदर चले गए। हमने बाहर इसलिए लगाया है ताकि आपको पूरी एक तस्वीर दिखा सकूं। जो सबसे महत्वपूर्ण बात है प्रीति की, अहमदाबाद या पूरा जो गुजरात है, उस पूरे गुजरात में सैंतीस मतगणना केंद्र बनाए गए हैं और उन सैंतीस मतगणना केंद्रों में तीन अहमदाबाद में हैं, उसके अलावा दो सूरत में हैं और उसके बाद दो आनंद में बनाए गए हैं। उसके अलावा जो तीस जिले हैं, तीसों जिलों में एक एक मतगणना केंद्र बनाया गया है। तो वह जो भी उम्मीदवार वहां जीतेगा उसी समय रिटर्न जो वहां के ऑफिसर हैं, डिस्ट्रिक्ट इलेक्टोरल ऑफिसर, वो उनको सर्टिफिकेट प्रदान करेंगे। तो कह सकते हैं कि आज दोपहर के बाद का समय जो होगा वो काफ़ी गहमा-गहमी सरगर्मी वाला समय होगा, क्योंकि आशा ये की जाती है कि दोपहर के बाद तीन चार बजे तक जो है मतगणना का कार्यक्रम पूरी तरह पूरा हो जाएगा। प्रीति।
बिल्कुल अखिलेश, तमाम अपडेट के लिए हम आपके पास आते रहेंगे और फिलहाल आपको बता दें कि कांग्रेस प्रवक्ता पंकज श्रीवास्तव भी फिलहाल हमारे साथ जुड़ चुके हैं और इसके अलावा केतन जोशी वरिष्ठ पत्रकार गुजरात से हमारे साथ मौजूद हैं। आप सबसे हम चर्चा करेंगे। पंकज श्रीवास्तव जी, आपका मैं रुख करूंगी। आप जानते हैं हम आज की जनता के फैसले का दिन है और दोपहर तक जैसा हमारे संवाददाता भी बता रहे हैं बहुत साफ हो जाएगा कि जनता क्या फैसला देती है। लेकिन इससे पहले आपकी प्रतिक्रिया, तमाम एग्जिट पोल्स जो बता रहे हैं, पहले मैं गुजरात को लेकर आपकी पहली प्रतिक्रिया जानना चाहूंगी।
प्रीति जी, गुजरात को लेकर हम बहुत आशान्वित हैं और हमें पूरी उम्मीद है कि जिस तरह से गुजरात मॉडल के नाम पर एक छद्म पूरे देश में परोसा गया है, किसी भी मानक पर, चाहे वो हंगर इंडेक्स हो, चाहे वो मानव विकास सूचकांक के जितने भी पहलू होते हैं, उसमें गुजरात की असलियत हमने देखी है। हमने देखी है किस तरीके से वहां बार बार मुख्यमंत्री बदले गए और सीधे दिल्ली से उसको कंट्रोल किया जाता है। और गुजरात की जनता में काफी आक्रोश हमें समझ में आ रहा है और हमें लगता है कि इस बार गुजरात की जनता एक ऐसा फैसला लेगी जिससे उसे इस कुशासन से जरूर मुक्ति मिलेगी। जी
जी, आप आक्रोश की बात कर रहे हैं पंकज जी, लेकिन एग्जिट पोल तो आपके लिए बहुत अच्छा संकेत नहीं दिखा रहे हैं। वो अगर वो आक्रोश जनता में है तो वो आपके पक्ष में जाता क्यों नहीं दिख रहा?
नहीं, अगर एग्जिट पोल ने सब कुछ कह दिया है तो फिर हम लोग क्या इस पे बात करें, फिर तो एग्जिट पोल से ही सरकार बना बिगाड़ लेनी चाहिए। पर हमने कल दिल्ली में भी देखा कि एग्जिट पोल ने जिस तरीके से दिखाया था वैसा तो नहीं हुआ। कल का भी एग्जिट पोल गलत हुआ है, आकलन के हिसाब से अगर देखा जाए जरूर आम आदमी पार्टी को ज्यादा मिले हैं, लेकिन जिस तरीके से था कि वो सफाया कर देगी सबका, वैसा नहीं हुआ। लेकिन ठीक है, जब तक असली फैसले नहीं आते एग्जिट पोल पे हम बात कर सकते हैं, हम खुश हो सकते हैं कि भाई गुजरात एग्जिट पोल हमारे खिलाफ दिखा रहा तो कुछ एग्जिट पोल हिमाचल।
ठीक है, आपका अनुमान क्या है पंकज जी? 2017 में 2017 में 77 सीटें, इस बार क्या अनुमान है आपका, क्या उम्मीदें हैं?
प्रीति जी सवाल दोहरा।
आपकी उम्मीदें क्या हैं इस बार? अगर एग्जिट पोल पर आप नहीं जा रहे हैं, आपकी उम्मीदें क्या हैं?
मैंने कहा ना कि
2017 में 77 और इस बार?
मैंने मैंने पहले ही बताया आपसे कि गुजरात में कांग्रेस सरकार बनाएगी, हिमाचल में कांग्रेस सरकार बनाएगी और एक नए दौर का सूत्रपात इस फैसले के बाद होगा। जनता जनार्दन है, जनता का जो भी फैसला होगा सिर माथे पर। आप हमारी उम्मीद पूछ रही हैं तो इस उम्मीद में तो कोई कंजूसी नहीं हो सकती है, दोनों जगह कांग्रेस की सरकार।
जी ठीक है, बिल्कुल, हमारी शुभकामनाएं भी आपके साथ हैं। पंकज जी, आप हमारे साथ बने रहिए, चर्चा में आगे भी जुड़ेंगे। आदित्य जी, आ, अभी हम जान रहे हैं आठ बजे से मतगणना का काम शुरू हो गया है और दोपहर तक तस्वीरें बहुत ज्यादा साफ होना भी शुरू हो जाएंगी। हालांकि तमाम एग्जिट पोल्स हैं जो बात कर रहे हैं गुजरात में जो स्थिति दिख रही है, हिमाचल में जो स्थिति दिख रही है, आपके नजरिया क्या है इन पोल्स को लेकर और आपका अनुमान क्या है? क्या बड़ी बातें हैं जो इस बार हम गुजरात और हिमाचल विधानसभा चुनाव में नजर में रखने वाले हैं?
आ, बिना इधर जाए सट्टा बाजार में शर्त लगाने, मतलब उस तरफ न रुख करने के बजाय अगर हम इश्यूज़ की बात करें तो दोनों राज्यों में बहुत बड़े बड़े इश्यूज़ हैं और ये चुनाव ये इस बात का निर्णय करेगा कि कौन सा इशू सबसे ज़्यादा गहन है।
जी,
उदाहरण के तौर पर हमने देखा कि गुजरात में जिस तरह से कोविड मैनेजमेंट या कोविड मिसमैनेजमेंट जिसे कहना चाहिए, उस पर हाई कोर्ट ने भी बुरी तरह से गुजरात सरकार को डांटा। कोविड में मतलब ये भी कहा गया, कोर्ट में कहा गया कि गुजरात सरकार लोगों को एक तरह से मौत के घाट उतार रही है क्योंकि अस्पतालों में इतनी भयानक स्थिति थी।
सवाल ये है कि यदि कोविड एक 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 तरह से एक बुरा सपना था और अब ख़त्म हो गया है, तो क्या उसका असर चुनाव पे पड़ेगा या नहीं। दूसरी बात, गुजरात में पहली बार पहली बार तो नहीं लेकिन कई सालों बाद एक ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट होने जा रहा है और इसमें आम आदमी पार्टी एक नई पार्टी है, नई सी पार्टी है और वो भी अपना बहुत कोशिश कर रही है, बहुत मेहनत की है उसने। तो क्या उसका कोई असर पड़ेगा? हमने इतिहास हमें बताता है कि गुजरात में ज़्यादा असर पड़ता नहीं है तीसरी पार्टी का, लेकिन इस बार क्या फ़र्क आएगा ये देखना है।
हम्म, बिल्कुल। धनंजय गिरी हमारे साथ जुड़ गए हैं, बीजेपी के प्रवक्ता हैं। धनंजय जी, आपका स्वागत है और शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए। मैं पहले भी आपकी पहली प्रतिक्रिया समझना चाहूंगी। आज चुनाव के परिणाम का दिन है, मतगणना का दिन है, किस तरह की उम्मीदें आपको?
हमारी उसी उम्मीदें हैं जैसे आपने बताया है, क्योंकि भाजपा कोई इतिहास का दोहराव नहीं कर रही है बल्कि नए इतिहास का निर्माण कर रही है। अब एंटी इनकम्बेंसी की बात पुरानी हो गई, अब प्रो इनकम्बेंसी की बातें हैं। हमारी सीटें लगातार बढ़ रही हैं और जन समर्थन हमारे लिए लगातार बढ़ते जा रहा है। आप देख रहे हैं कि जिस तरह से जनता का प्यार और आशीर्वाद हमें मिल रहा है और गुजरात से जो शुरू हुई ये यात्रा, जो आज पूरे देश में ही नहीं पूरी दुनिया में एक वैश्विक नेतृत्व के स्तर पर ला करके आदरणीय narendra modi जी को खड़ा की है, तो उसमें गुजरात की जनता भी उनके साथ है और गुजरात में पहले से भी ज़्यादा अच्छी मेजोरिटी के साथ हम आएंगे, थम्पिंग मेजोरिटी के साथ आएंगे, क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि न थकने और न रुकने का नाम ही नर्मदा है। माँ नर्मदा जैसे लगातार बहती रहती हैं, वैसे न थकने और न रुकने का नाम ही नरेंद्र है। नर से नरेंद्र होने की पूरी एक यात्रा है, कोई व्यक्ति नहीं हो सकता, वो एक मिशन है एक, उसको लेकर के जिस तरह से narendra modi आगे बढ़े हैं, देश को पहले गुजरात को लेकर आगे बढ़े, फिर देश को लेकर आगे बढ़े हैं, तो वो गुजरात मॉडल की जो धूम पूरी दुनिया में मची हुई है, वो गुजरात की जनता पहले से भी ज़्यादा मेजोरिटी के साथ, थम्पिंग मेजोरिटी के साथ मौका देगी और हम अच्छे से सरकार बनाएंगे।
ठीक है धनंजय जी, आप बने रहिए हमारे साथ।
जैसा कि आप लोगों के सर्वे में भी चीज़ें स्पष्ट तौर पे आई है।
जी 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 राकेश जी, जैसा आदित्य जी कह रही हैं कि मुद्दों पर बात की जाए, और अभी हमने धनंजय जी को सुना, पंकज जी को सुना, पंकज जी अपनी उम्मीदें कर रहे हैं, धनंजय जी कह रहे हैं कि अब प्रो इनकम्बेंसी की बात हो रही है, तो इस बार क्या लग रहा है, ये जो चुनाव है क्या मुद्दों का उतना जिक्र रहा है या फिर गुजरात में हमने जिस तरह से देखा 27 सालों से शासन है, उसके बाद इस बार जो पोल्स और जो अनुमान सामने आ रहे हैं, आपको क्या लग रहा है, कोई नया ट्रेंड सेट होता देख रहे हैं या आपकी नज़र में कुछ और चीजें हैं जिन पर आज खासतौर से नजर रहेगी परिणामों को लेकर?
Bharatiya Janata Party जो भी चुनाव लड़ती है बड़े पूरे प्रबंधन के साथ लड़ती है, चाहे स्थानीय निकाय का चुनाव हो, विधानसभा हो या लोकसभा हो, और उसके लिए वो बहुत पहले से ही तैयारी शुरू कर देती है। इस बार Bharatiya Janata Party गुजरात में चुनौती को महसूस कर रही थी और उसी चुनौती को ध्यान में रखते हुए उसका जो फोर्स था, उसका जो पूरा का पूरा व्यूह रचना थी, वो ये थी कि हमें बहुमत हासिल करने के लिए नहीं बल्कि सीट बढ़ाने के लिए चुनाव लड़ना है। और आप देखेंगे कि प्रधानमंत्री माननीय narendra modi जी, गृह मंत्री अमित शाह जी और अन्य सभी नेता जो गुजरात के थे, वो सभी लोग हर सीट पे पूरा फोकस करके चले कि किसी भी तरह से हमें इस बार आंकड़ा पुराने आंकड़े की तरफ जाना है। क्योंकि आपको याद होगा कि 2015 में जब आंदोलन हुआ, आरक्षण आंदोलन के कारण जब 2017 का चुनाव हुआ, उसमें Bharatiya Janata Party को काफ़ी नुकसान का सामना करना पड़ा। अभी अदिति जी बोल रही थी उसका कोरोना वाले का, तो मुझे जहाँ तक याद है और आपको भी ध्यान होगा कि जब वैश्विक महामारी कोरोना फैली तो प्रधानमंत्री narendra modi जी की तरफ से पूरे देश के साथ विदेश में फंसे गुजरात के लोगों को लाने का बेहतर प्रयास किया गया। और जब अभी हम वोटिंग के दिन भी यहाँ पे आपके Sansad TV में बैठे हुए थे, तो वहाँ जो प्रतिक्रिया आ रही थी मतदाताओं की, वो ये आ रही थी कि वो फॉरेन पॉलिसी पे बात कर रहे थे, वो स्थानीय मुद्दों पे बात ही नहीं कर रहे थे। तो इसका मतलब साफ है कि जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं लोगों की, वो लगभग उसको लेके कोई असंतोष नहीं है। इसलिए वो या तो इंटरनेशनल इशू पे बात करते हैं या नेशनल इशू पे बात करते हैं, वो राष्ट्रीय मुद्दों पे बात करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पे बात करते हैं। तो कुल मिला के जो गुजरात का परिदृश्य दिखाई दे रहा है वो ये दिखाई दे रहा है कि Bharatiya Janata Party इस बार अपने पिछले रिकॉर्ड को तोड़ने की कोशिश को लेके ही चुनाव लड़ी है।
ठीक है, हमारे साथ केतन जोशी जी भी वरिष्ठ पत्रकार गुजरात से जुड़े हुए हैं। केतन जी, आपकी नजर में इस बार चुनाव किस तरह से अलग, और हम जानते हैं कि 27 सालों से लगातार बीजेपी का शासन है, किस तरह से गुजरात की राजनीति इस बार नजर आई है चुनाव को लेकर, समीकरणों को लेकर? कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल, इन राज्यों से, इन जैसे राज्यों से गुजरात की राजनीति और समीकरण किस तरह से अलग है?
समीकरण एक तरह से देखें तो काफी अलग है, क्योंकि हमने कई बार देखा है, जैसे कि अभी जो राजकीय विश्लेषक जो बैठे हैं उन्होंने भी जो कहा कि 2017 के जो चुनाव हुए थे उसमें 2015 में जो पाटीदार आंदोलन हुआ उनका असर दिखा था और उसकी वजह से भाजपा को निन्यानवे सीट मिली थी। और यानी एक तरह से देखें तो काफी सीट्स ऐसी थी जो कांग्रेस ने पाटीदार उम्मीदवारों को लगाया था और वो लोग जीते भी थे। लेकिन इस बार अगर देखें तो क्योंकि 2017 के बाद उपचुनाव जो भी हुए उसमें कई सारे जो कांग्रेस के जो एमएलए थे वो भाजपा में आए और वो जीते भी सही, क्योंकि दो बार उपचुनाव हुआ जिसमें पहले छह सीटों पर उपचुनाव हुआ था और दोनों में भाजपा और कांग्रेस तीन तीन सीटें जीती थी। फिर बाद में विजय रूपानी के नेतृत्व में जो उपचुनाव हुआ था उसमें करीब जो आठ उपचुनाव की जो हुए थे उसमें आठों की आठों एक तरह से देखें तो भाजपा ने जीती थी। लेकिन इस बार जो हम एंटी इनकम्बेंसी जो कई बार हम देखते हैं, कर्नाटक में देखते हैं, राजस्थान में देखते हैं, लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं वो एंटी इनकम्बेंसी नहीं देखने को मिलती, क्योंकि जैसे अभी थोड़ी देर पहले जो बात हुई कि चुनाव में ऐसे मुद्दे थे कि फॉरेन पॉलिसीज को लेकर कोरोना का जो मुद्दा था उसमें ज़्यादातर जो कांग्रेस जो भुनाने की कोशिश कर रही थी कि यहाँ पे काफ़ी संख्या में लोग मारे गए थे, लेकिन वो जो मुद्दा था वो स्थानिक तौर पे भुनाने की जो कोशिश थी वो नहीं कर पाए। आम आदमी पार्टी का असर जरूर कुछ सीटों पर दिख रहा है, क्योंकि जो स्थानीय निकाय के जो चुनाव हुए थे उसमें आम आदमी पार्टी ने सूरत में अच्छा किया था, फिर सौराष्ट्र की कुछ नगर पालिका और जो जिला पंचायत के जो चुनाव थे उसमें भी उनका एक तरह से एक अच्छा सीट्स पे जीतना हुआ था। तो एक तरह से हम अगर देखें इस बार एग्जिट पोल भी इशारा कर रहे हैं कि बीजेपी इस बार 27 साल से भी जो शासन में है वो एक बार फिर शासन में आ सकती है।
हम्म।
लेकिन एक तरह से देखें तो जो आम आदमी पार्टी का इसमें इन्वॉल्वमेंट हुआ है, क्योंकि पिछले तीन सालों से उन्होंने काफी मेहनत की है आम आदमी पार्टी ने, तो कुछ ऐसी सीट्स है जिन पर एक असर उनका रहेगा। हालांकि यहाँ पे पाटीदार आंदोलन का अब कोई असर नहीं दिख रहा, क्योंकि स्थानीय निकाय चुनाव में भी 2017 के बाद जो हुए थे उसमें भाजपा को काफी जो शहरी जो इलाके थे उनमें जीत हासिल हुई थी, यानी जो बड़े म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन थे वो सारे के सारे भाजपा के पास चले गए थे।
जी।
लेकिन एक तरह से देखें तो कहीं ना कहीं इस बार का जो चुनाव था वो स्थानीय मुद्दों के अलावा एक तरह से विकास को लेकर जो भाजपा हमेशा से कहती आई है कि उन्हों उनके शासन में जो विकास हुआ है और वो दिखता भी है, क्योंकि पिछले कई टाइम से हम देखें तो गुजरात में कई ऐसे बड़े एक्सपो हुए, फिर वाइब्रेंट गुजरात की एक सफल आयोजन हुआ, उसके बाद कई सारी ऐसी कंपनियां जो थी तो वो भी आई, उसकी वजह से रोजगारी भी दिखी।
जी। जी।
और पिछले कई टाइम से अगर हम बिजनेस के तौर पे भी देखें तो गुजरात जो कोरोना के टाइम पे जो जो गुजरात में भुगता है उसमें से भी वो लोग तुरंत बाहर आ गए। यानी कह सकते हैं कि वो सारे ऐसे एक स्टेप जो थे गवर्नमेंट ने जो लिए, वो गवर्नमेंट कहीं ना कहीं जो लोगों के सामने जो रखने चाहिए वो उन्हों वो उसमें सफल हुए। और हालांकि प्रधानमंत्री और गृह मंत्री अमित शाह, उसके अलावा जो भाजपा के जो दिग्गज नेता थे उनको एक तरह से काफी मशक्कत करनी पड़ी प्रचार प्रसार के लिए, लेकिन अब ऐसा दिख रहा है जो एग्जिट पोल के जो नतीजे भी थे उसमें काफी तौर पे दिखा था कि भाजपा आगे निकल रही है और कांग्रेस कहीं ना कहीं पीछे रही है।
जी। जी।
और इस बार जो एग्जिट पोल भी थे कि पिछली बार कांग्रेस ने जो सीटें हासिल की थी उससे भी वो कम जीतने वाली है, ऐसा एग्जिट पोल का अनुमान है।
ठीक है। जी।
लेकिन अभी जो शुरुआती जो रुझान आए हैं।
बिल्कुल केतन जी। जी, और, और समझेंगे और बारीकियां आपसे समझेंगे गुजरात की राजनीति को लेकर, वहां के चुनाव को लेकर। फिलहाल हम शिमला रुख करेंगे और जानेंगे वहां मतगणना को लेकर फिलहाल किस तरह की हलचलें हैं। आ, मेरे सहयोगी पवन इस समय मेरे साथ जुड़े हुए हैं, पवन कुमार शर्मा। आ, पवन, आप भी हमें थोड़ा तस्वीरें दिखाइए और हमें बताइए कि किस तरह से जो मतगणना का काम है वो चल रहा है, किस तरह की हलचल है। तमाम हम जानते हैं इस समय पर्यवेक्षक भी वहां मौजूद होते हैं, क्या सरगर्मियां हैं वहां, बताइए।
प्रीति, हम जैसा जानते हैं कि अड़सठ विधानसभा सीटें हैं यहाँ और आठ बजे जो है वो मतगणना शुरू हो गई है। सबसे पहले जो है ये जो बैलेट आते हैं कर्मचारियों की तरफ से, उनकी गणना अभी चल रही है। आपको मैं बताऊं कि अभी आठ बजे तक, आज तक वो मतपत्र जो आने थे, डाक मतपत्र आने थे, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में दूर दराज में कर्मचारी काम करते हैं प्रीति, तो ये इस तरह की जो कर्मचारी हैं, एक लाख सत्ताईस हजार ऐसे कर्मचारी थे जो चुनाव अभियान में लगे हुए हैं और उनकी वोटिंग के पत्र आने थे। कल तक जो है वो एक लाख तेरह हजार जो ऐसे मतपत्र है चुनाव आयोग को मिल गए थे। और यहाँ के मनीष गर्ग जो यहाँ के मुख्य चुनाव अधिकारी हैं, उनसे मेरी कल बातचीत हुई थी, तो उन्होंने कहा कि आठ बजे तक जितने भी मतपत्र हमारे पास पहुंचेंगे उनकी गिनती हम सबसे पहले करेंगे। तो ये काम अभी चल रहा है। साढ़े आठ बजे जो है वो EVM की काउंटिंग जो है वो शुरू हो जाएगी सब जगह। और ये प्रोसेस है पूरे, क्योंकि अड़सठ विधानसभा सीटें हैं तो अड़सठ ही यहाँ पे मतगणना केंद्र बनाए गए हैं, पर वो उनसठ जगह पे हैं। कई जगह पे एक एक दो दो भी हैं जो हेडक्वार्टर्स हैं उन जिलों के, वहाँ पे इस तरह के मतदान मतगणना केंद्र बनाए गए हैं। तो वो प्रोसेस चल रहा है, पर पहले वहाँ भी सब कुछ है वो कर्मचारियों का जो बैलेट पेपर है उनकी गिनती हो रही है। प्रीति, दस हजार जो सुरक्षाकर्मी हैं वो लगाए गए हैं इस इस प्रोसेस में पूरे, क्योंकि सुरक्षा व्यवस्था है। सौ मीटर का जो घेरा रहता है मतगणना केंद्र का, वहां पे धारा एक सौ चवालीस लागू है। तो पूरी सुरक्षा का इंतजाम है चुनाव आयोग की तरफ से भी और हिमाचल प्रदेश पुलिस की तरफ से भी और बाकी तरफ से सेना की तरफ से भी उसमें शामिल हैं कुछ सुरक्षा कर्मचारी। तो इस तरह का प्रोसेस ये लगातार चल रहा है। ट्रेंड धीरे धीरे आएंगे। इस बार प्रीति, बड़ी बात यह है कि हिमाचल प्रदेश में बड़ा कड़ा मुकाबला है, इसलिए पूरे देश की नजर और हिमाचल प्रदेश की जनता की नजर पूरी है जो इस बार हिमाचल प्रदेश में लगी हुई है, क्योंकि जो सत्तारूढ़ बीजेपी है उन्होंने कहा है कि मिशन रिपीट करेंगे, इस बार रिवाज बदलता है। प्रीति, मैं आपको एक बात खास इंटरेस्टिंग बताना चाहूंगा कि उन्नीस के बाद हिमाचल प्रदेश में जो है वो हर पांच साल में जो सत्ता परिवर्तन होता रहता है, तो अगर इस बार मिशन रिपीट होता है बीजेपी की तरफ से तो सैंतीस साल पुरानी जो परंपरा है हिमाचल प्रदेश की वो टूटेगी, तो बीजेपी के लिहाज से ये बड़ा माइलस्टोन होने वाला है। और अगर वो परंपरा जो बदलने की परंपरा अगर रहती है आगे, हिमाचल प्रदेश की जनता उस तरफ को अगर अपना मत देती है, फैसला देती है, तो कांग्रेस के लिए संजीवनी की तरह होगा, क्योंकि हिमाचल प्रदेश जो है सबके टारगेट में है। ये जो हम बीजेपी के जो अध्यक्ष हैं जगत प्रकाश नड्डा, उनका ये गृह राज्य है हिमाचल प्रदेश, तो अगर ये जीतते हैं तो उनके लिए असेट होगा बीजेपी तरफ, और अगर ये इसमें हार मिलती है या कांग्रेस को एज मिलता है तो कांग्रेस के लिए संजीवनी की तरह ये हिमाचल प्रदेश काम करेगा। तो सबकी नजरें इस तरफ है। और बड़ी बात कि जो प्रधानमंत्री मोदी हैं वो गुजरात के बाद हिमाचल प्रदेश को अपना घर मानते हैं और हिमाचल की जनता भी उनसे खास प्यार करती है। उन्होंने ताबड़तोड़ रैलियां करी प्रीति, इस बार जब चुनाव प्रचार हुआ आठ जिलों में उन्होंने कई रैलियां करी और गृह मंत्री अमित शाह यहाँ आए, बहुत सारे मुख्यमंत्री यहाँ पे आए, तो बीजेपी ने पूरा ताकत झोंकी और कांग्रेस की तरफ से जो है प्रियंका गांधी ने पूरा यहाँ हिमाचल प्रदेश में जो चुनाव अभियान कांग्रेस का संभाला। तो पूरी नजर हिमाचल प्रदेश पे है आज, और ट्रेंड जो आ रहे हैं अभी, तो क्योंकि शुरुआती रुझान होते हैं ये आएंगे अभी और धीरे धीरे करके बारह एक बजे तक कोई तस्वीर साफ हो पाएगी। प्रीति।
सीटें किसके खाते में 35 सीटें जाएंगी इस बार जो हिमाचल का चुनाव है? अदिति जी, आप मान रही हैं कि पिछले कई चुनाव से सबसे ज्यादा दिलचस्प इस बार हिमाचल का चुनाव है?
तो कहना बहुत मुश्किल है कि कौन सा चुनाव सबसे दिलचस्प है, तो इतने सारे चुनाव हो चुके हैं, लेकिन निश्चित तौर पर इस बार अगर कहीं पर कांटे की टक्कर है तो वो हिमाचल में है। इसका एक कारण ये है कि कि कितने सारे लोग भाजपा में आ गए हैं और चूँकि उनको लगता है कि भाजपा सबसे बड़ी सबसे अच्छी पार्टी है, लेकिन उनके आने से जो भाजपा में पहले से स्थित लोग थे उनको एक तरह से ना, नाराज़गी सी महसूस हो रही है और सबसे ज़्यादा विद्रोही कैंडिडेट रिबेल्स भाजपा के ही इस चुनाव में थे। तो अब ये देखना है कि उनका क्या हश्र होता है और वो किस हद तक कांग्रेस के फ़ायदे में खड़े होते हैं।
राकेश जी, हिमाचल को लेकर क्या कहेंगे आप?
जी, हिमाचल में मैं अदिति अदिति जी की बात से पूरी तरह सहमत हूँ कि इस बार Bharatiya Janata Party और कांग्रेस दोनों के सामने अपने ही लोग चुनौती बन के खड़े हुए हैं। Bharatiya Janata Party के पास भी 20 से 22 बागी हैं और कांग्रेस के पास भी लगभग इसी के आसपास के बागी हैं। तो बगावत के कारण जो वहाँ की स्थितियाँ हैं, तस्वीर हैं, वो बड़ा अलग तरीके के दिखाई दे रही। अब किस पार्टी का बागी कितना मजबूती के साथ अपनी ही पार्टी को डंट कर रहा है, ये आपको इस चुनाव में देखने को मिलेगा। दूस
पंकज जी, जी पंकज जी भी जुड़े हुए हैं, उनसे बात करते हैं हिमाचल को लेकर। पंकज जी, हिमाचल में स्थितियां काफी अच्छी दिखाई दे रही हैं आप लोगों के लिए, क्या क्या वजह लग रही है इसके पीछे?
नहीं, देखिए, हिमाचल में वहाँ के जो हमारे कांग्रेस के नेता थे उन लोगों ने बेहद ज़मीनी काम किया, बहुत तैयारी की। और हमारी जो राष्ट्रीय महासचिव हैं प्रियंका गांधी, जब से उन्होंने कमान संभाली और ख़ास तौर पर महिलाओं को, बेरोजगारों को, वहाँ के आम बागवानी करने वाले लोगों को जिस तरह से संबोधित किया, उनके लिए तमाम गारंटी, देखिए वादे की जगह गारंटी की घोषणा हुई। हिमाचल में दस गारंटियां दी गई, जिसमें महिलाओं को हर महीने पंद्रह सौ रुपए देने की बात है। पहले ही कैबिनेट की बैठक में जो ओल्ड पेंशन स्कीम है बहुत महत्वपूर्ण है, उसको लागू करने की बात हुई, जो कि राजस्थान में ऑलरेडी, छत्तीसगढ़ में हो चुकी है, झारखंड में हो चुकी है। तो वहां के कर्मचारियों पर यह भरोसा जगा, युवाओं में यह भरोसा जगा, महिलाओं में यह भरोसा जगा। हमें पूरी उम्मीद है कि इस बार रिवाज तो बना ही रहेगा, उसके टूटने की कोई वजह नजर नहीं आती। और प्रियंका गांधी के नेतृत्व में इस बार हिमाचल प्रदेश में खासतौर पर कांग्रेस बड़ा चमत्कार करेगी, जबरदस्त सफलता हमें प्राप्त।
राकेश जी, जिस तरह से आप आगे बात कर रहे थे, अब हिमाचल में अगर हम वोटिंग को लेकर बात करें, क्या ये ट्रेंड को लेकर ही इस तरह के जो अनुमान जताए जा रहे हैं चुनाव के बाद वो है, या मुद्दों की चर्चा ज़्यादा रही है? ज़मीन पर क्या कुछ देखा गया है इस बार हिमाचल प्रदेश चुनाव में?
दरअसल जो हिमाचल प्रदेश का मिजाज है वो पहाड़ी राज्यों में जो मिनिमम वोट होता है वो अस्सी नब्बे हज़ार के आसपास होता है और मैक्सिमम वोट जो है वो एक से डेढ़ लाख के बीच होता है।
हम्म
तो कम सीटें, मतदाता कम, वहाँ किसी भी राजनीतिक दल के लिए अपने मतदाता को लाना और वोटिंग कराना एक चुनौतीपूर्ण काम होता है।
और वोटिंग परसेंटेज भी अच्छा खासा होता है, पचहत्तर के आसपास।
वोटिंग परसेंटेज भी अच्छा होता है।
हाँ।
तो अब उसमें सबसे महत्वपूर्ण ये है कि जो वोट आप परसेंटेज बढ़ा है वो क्या उस सत्ता के खिलाफ बढ़ा है या विपक्ष नहीं आने पाए उसको लेके बढ़ा है।
हम्म
तो सबसे महत्वपूर्ण इसमें यह है कि Bharatiya Janata Party अपनी सत्ता को बरकरार रखने के लिए क्या अपने मतदाताओं को लाने में सफल रही है या बागियों ने पूरी तरह से अपने आप मजबूती के साथ वहां खड़ा किया और एक सत्ता विरोधी माहौल तैयार कर दिया जिसकी वजह से नुकसान हो Bharatiya Janata Party को।
हम्म ठीक है। अ, हाँ जी जी।
इसी कड़ी में यदि मैं एक बा, बात और जोड़ूं, आप देखेंगे कि बहुत सारी सीटों में पिछले 2017 के चुनाव में विक्ट्री मार्जिन, जीतने का जो मार्जिन है वो बहुत कम रहा है।
हम्म
और ये भी एक कारण है कि हम देख रहे हैं कि बागी किस तरह से अपना रोल अदा करते हैं और आ, क्या विक्ट्री मार्जिन कम हो जाता है, ज़्यादा होता है, ये ये भी एक देखने की बात है।
बिल्कुल।
हिमाचल और जगहों की तरह जो राज्य पहाड़ में है उनकी तरह हिमाचल में कॉन्स्टिट्यूंसीज बहुत छोटी छोटी हैं।
प्रीति जी, वहाँ एक और महत्वपूर्ण बात है जिसका जिक्र होना जरूरी है कि हिमाचल प्रदेश के तीन चेहरे महत्वपूर्ण हैं, वीरभद्र जी, प्रेम कुमार धूमल जी और शांता कुमार जी।
हम्म हम्म
उनमें आप देखिए कि इस चुनाव में ये तीनों चेहरे नहीं हैं। वीरभद्र जी अब हमारे बीच नहीं रहे, प्रेम कुमार धूमल जी और शांता कुमार जी दोनों उम्र के हिसाब से राजनीति से बाहर चले गए हैं। तो ये चुनाव ये तीनों बड़े चेहरों के बगैर हो रहा है और ये तीनों बड़े चेहरों का हिमाचल प्रदेश के अंदर अपना अपना एक पॉकेट था। तो आदमी एक हमेशा राजनीति में एक अंदाज़ा लगा के चलता था कि इस पॉकेट में Bharatiya Janata Party या धूमल जी की क्या स्थितियाँ हैं, यहाँ शांता कुमार जी की क्या स्थितियाँ हैं और यहाँ वीरभद्र जी की क्या स्थिति है। यानी दोनों या तीनों लोग एक दूसरे के पॉकेट पे सेंध लगा पा रहे या नहीं लगा पा रहे। तो इस बार का चुनाव इसलिए भी बहुत सारी चीज़ों को लेके उलझन में है कि लोगों के लिए यह अंदाज़ा लगा पाना कठिन है कि वीरभद्र जी का वर्चस्व अभी कायम है या नहीं है, प्रेम कुमार धूमल जी की मजबूती उतनी है या नहीं है, और शांता कुमार जी का जो कांगड़ा वाला बेल्ट है वहाँ क्या स्थितियाँ हैं, वो उनके साथ है या उनको छोड़ के चले गए।
ठीक है, पवन हमारे साथ जुड़े हुए हैं शिमला से। पवन, क्या अपडेट है फिलहाल आपके पास?
प्रीति, मैं एक बात जोड़ना चाहूँगा जो शुक्ला जी ने कहा और अदिति जी ने कहा। एक बार हिमाचल प्रदेश में एक बात और भी खास होने वाली इस बार मैं जो पॉइंट आउट करना चाहूंगा। एक तो सबसे बड़ी बात कि मतदान जो है वो सबसे ज्यादा हुआ है अब तक का, पचहत्तर दशमलव छः छः प्रतिशत मतदान हुआ है। सत्रह में ये पचहत्तर दशमलव पाँच सात फीसदी था, तो बड़ा है मतदान। और सेकंड, क्यों ये बैलेट, ये EVM की बातें हो रही है, बैलेट अलग है, एक लाख जो अभी तेरह हजार या पंद्रह हजार की बातें हो रही है वो अलग विषय है इसमें। तो एक तो ये कि मतदान सबसे ज्यादा, और उसमें खास बात यह है प्रीति कि जो EVM में वोटिंग हुई है उसमें साढ़े चार फीसदी महिलाओं ने ज्यादा वोट दिया है हिमाचल प्रदेश में इस बार। हिमाचल प्रदेश में 18 सीटें ऐसी हैं जहां पे 8 से 15 फीसदी महिलाओं ने ज्यादा मतदान किया है। और ये जो क्षेत्र है वो मंडी मंडी में ज्यादा मतदान हुआ है, कांगड़ा जिला जहां पे 14 विधानसभा सीटें हैं उसमें ज्यादा मतदान हुआ है, मतलब महिला टर्नआउट ज्यादा हुआ है। तो महिला किस पक्ष में जाती है ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होने वाला है इस बार हिमाचल प्रदेश में। और पता है कि पंद्रह फीसदी बहुत ज्यादा होता है प्रीति हिमाचल के हिसाब से, अगर पंद्रह फीसदी ज्यादा महिलाएं वोट डालती हैं तो समझ सकते हैं कि लोकतंत्र के पर्व में महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है हिमाचल प्रदेश में, तो ये देखना होगा। दूसरी बात, जैसे उन्होंने कहा कि बागी जो हैं इस बार 21 बागी जो है बीजेपी की तरफ से हैं और 10-12 जो है कांग्रेस की तरफ से हैं, तो इस बार मुकाबला जो है बहुकोणीय हो गया कुछ सीटों पर। यहाँ पे 10 से 15 सीटें ऐसी है जहां पे बहुकोणीय मुकाबला है। कांग्रेस का कैंडिडेट है, कांग्रेस का बागी है, बीजेपी का कैंडिडेट है, बीजेपी का बागी है, और वो स्थानीय लोग हैं सब जो जो जनता से वहां से मिलते रहते हैं। तो वो वोट मत, जो वोट का विभाजन होता है उसमें कौन बाजी मारता है, जो सामान्य जनता है वो कैसे जुड़ा है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होने वाला है। और ऐसी 10 से 18 सीटें होने वाली हैं, तो ये कहना बागी भी अहम रोल निभाने वाले हैं हिमाचल प्रदेश में। इसलिए जो है सभी पार्टियां जो हैं, वो कांग्रेस की बात हो चाहे बीजेपी बीजेपी की बात हो, दोनों ही पार्टियां धुकधुकी है, कोई एक तरफ की वेव नहीं नजर आ रही है, क्योंकि सारी बाजी जो है वो हो सकता है बागी ही पलट दे। तो ये दो मुख्य इस पे रहेगा। और जहां तक आप आपने बात कही कि ये जो मतगणना का काम है लगातार जारी है, जैसे मैंने आपसे बताया कि ट्रेंड जो है वो धीरे धीरे आएंगे। अभी बीजेपी की तरफ भी कुछ रुझान आ गए हैं, कांग्रेस की तरफ भी रुझान आए हैं। साढ़े आठ बजे तक जब तक कि ये जो बैलेट पेपर कर्मचारियों के हैं, जब तक उनकी मतगणना पूरी नहीं हो जाती, चाहे वो साढ़े आठ या नौ भी बज जाएं, उसके बाद ही EVM खुलेंगे प्रीति, और उसके बाद ही हमें जो एकदम रुझान आने हैं वो ज़्यादा शुरू होंगे।
हाँ, साढ़े आठ बज गया है पवन, साढ़े आठ बज गया है, बिल्कुल साढ़े आठ बज गया। अब EVM के खुलने का वक्त हो गया है जी। आठ बजे से मतगणना का काम शुरू है और जैसा आपने और अखिलेश दोनों ने जानकारी दी कि पहले जो डाक मतपत्र हैं उनकी गिनती शुरू होती है, सुबह आठ बजे से मतगणना चल रही है और अब साढ़े आठ का वक्त है करीब करीब। तो अब जो EVM है उन वोटों की काउंटिंग शुरू होगी। थोड़े ही समय में रुझान जो आना है वो शुरू हो जाएंगे और दोपहर के आसपास तस्वीरें बिल्कुल साफ होती दिखाई दे जाएंगी कि गुजरात और हिमाचल में जनता किसके पक्ष में जाती दिखी, सरकार किसकी बन रही है, सत्ता की चाबी किसके हाथ में है। पंकज जी, हिमाचल को लेकर जैसा आपने कहा और वजहें भी गिनाई हैं क्या रही हैं, लेकिन क्या आप मानते हैं कि अगर आपकी सरकार हिमाचल में बनती है तो लीडरशिप सबसे बड़ी चुनौती है आपके सामने फिलहाल?
नहीं, लीडरशिप कोई चुनौती नहीं होगी, मैं आपको एकदम स्पष्ट कर दूं। ये सही है कि वीरभद्र सिंह जैसे एक महान बड़े नेता का अभाव न सिर्फ कांग्रेस पार्टी को बल्कि मेरा ख्याल है पूरे हिमाचल प्रदेश में महसूस किया गया इस चुनाव में। लेकिन कांग्रेस के पास नए नेतृत्व की एक पूरी पांत है और मुझे लगता है कि ऐसा कोई भी संकट नहीं आने वाला है। और खासतौर पर जब कमान वहां प्रियंका गांधी के हाथ में है, हमारी महासचिव के हाथ में है, और जिस तरीके से अभी आपके संवाददाता ने बताया कि महिलाओं ने बढ़ चढ़ कर इस चुनाव में पहले के मुकाबले बहुत ज्यादा मतदान किया है, तो मेरा स्पष्ट कहना है कि ऐसा प्रियंका गांधी के करिश्मे की वजह से ही हुआ है। जिस तरीके से उन्होंने महिलाओं को विशेष तौर पर संबोधित किया और महिलाओं के दिल से दिल को जोड़ा और ये स्पष्ट किया कि आपको खास तौर पर एक पैकेज दिया, गारंटी दी कि सरकार बनने पर हर महिला को पंद्रह सौ रुपए दिए जाएंगे हर महीने। आप समझ सकते हैं कि पहाड़ का जो कठिन जीवन है और महिलाओं की उसमें जो भागीदारी है, उसमें उनको जब एक आर्थिक सहायता मिलने की बात आई है तो उन्होंने बहुत इसका स्वागत किया है। और अभी आप देखिएगा कर्मचारियों में जिस तरह से, मैं अभी हिमाचल से ही लौटा हूं कुछ दिन पहले, कर्मचारियों में जिस तरीके का उत्साह ओल्ड पेंशन स्कीम को लेकर है, क्योंकि ओल्ड पेंशन स्कीम सिर्फ कोई पैसे का मामला नहीं है, वो एक सुरक्षा का मामला है। और Bharatiya Janata Party की सरकार जब अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी तब से लेकर जो पुरानी पेंशन स्कीम को खत्म करने का सिलसिला शुरू हुआ, आज स्थिति है कि जिनकी तनख्वाहें एक एक लाख होती हैं उन्हें तीन हजार चार हजार रुपए पेंशन के मिल रहे हैं। तो एक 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 सुरक्षा और एक जो खास तौर पर वृद्ध जो नागरिक हो जाते हैं, वरिष्ठ जन हो जाते हैं, उनका गरिमापूर्ण जीवन कैसे चले, इसके लिए एक बड़ा सुरक्षा चक्र था ओल्ड पेंशन स्कीम। उसको लेकर बहुत ज्यादा उत्साह हमें नजर आया है।
नौजवानों में खास तौर पर बेरोजगारी, जिस तरीके से बेरोजगारी को लेकर परेशान है और अग्निवीर योजना के नाम पर जो एक छल किया गया है कि चार साल बाद आपको बाहर कर दिया जाएगा और हिमाचल से बड़े तादाद में सेना में नौजवान जाते हैं, इन सबको लेकर भी बहुत ज्यादा आक्रोश वहां नजर आया।
जी।
और मुझे लगता है कि कोई इसमें संशय ही नहीं है कि हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस भारी बहुमत से सरकार बनाएगी और नेतृत्व बहुत आसानी से आपके सामने होगा। प्रीति।
बिल्कुल। तोहिन तोहिन सिन्हा हमारे साथ बीजेपी स्पोक्स पर्सन जुड़े हुए हैं, फिलहाल हम उनका रुख करेंगे। तो, तोहिन, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और स्वागत है इस चर्चा में। मैं थोड़ा समझना चाहूँगी कि जब आ, हम गुजरात की बात कर रहे हैं और हिमाचल की एक तरफ बात कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आप मानते हैं कि 27 साल के बाद अगर बीजेपी अच्छा प्रदर्शन करती है तो जीत का अंतर कितना रहता है, सीटें कितनी ज्यादा होती हैं? फिलहाल नजरें इस पर ही रहेंगी क्योंकि अब जो पिछले चुनाव में जो मुद्दे थे कहीं ना कहीं वो ढलते दिखाई दे गए हैं, इसलिए अब जो जीत का अंतर है वो होगा। और आम आदमी पार्टी के होने से कहीं ना कहीं क्या आप मान रहे हैं कि वो फायदा भी बीजेपी के पक्ष में जाता दिख रहा है?
सुप्रभात। देखिए, गुजरात में हम एक भव्य जीत की ओर अग्रसर हो चुके हैं। जो शुरुआती आपके रुझान है उसके आधार पर यह कहना उचित होगा कि कम से कम 130 सीटें और वो ऊपर जाकर हो सकता है कि 150 सीटें भी टच हो जाए। उसका कारण है कि पिछले 27 28 सालों में गुजरात की जनता और बीजेपी में एक अटूट रिश्ता कायम हुआ है और वो अटूट अटूट रिश्ता वो एक दो साल के काम पर या दो तीन साल के काम पर नहीं है। उन्होंने गुजरात की जनता ने अपना जीवन, अपनी जीवन शैली बदलते देखी। केवड़िया जैसे क्षेत्र जो बैकवर्ड क्षेत्र कहा कहे जाते थे, जहां लोग जाते नहीं थे, वहां जो आज टूरिस्ट फुटफॉल्स हैं उसने उस पूरे क्षेत्र की इकोनॉमी बदल डाली। जहां अरविंद केजरीवाल वादा करते हैं कि हम मुफ्त में आपको इलेक्ट्रिसिटी दिलाएंगे, वहां गुजरात के कई गांव ऐसे हैं जो जो सौर ऊर्जा के रेवोल्यूशन के, के आग, का आगमन देख रहे हैं अपने गांव में। तो मेरे ख्याल से गुजरात में जो है, ये गुजरात की जो का जो परिणाम आने वाला है वो एक प्रो इनकम्बेंसी वोट की शुरुआत करने वाला है। पहले कहा जाता था कि परिवर्तन परिवर्तन से जो है चीजें बेहतर हो सकती। अब लोगों को समझ में आया है कि जो पिछले आठ सालों में जो डबल इंजन सरकार की शैली आपने देखी है, निरंतरता में फायदा है, निरंतरता में लाभ है और ये प्रो इनकम्बेंसी वोट वोट जो है वो 2024 के Election में भी रिफ्लेक्ट होगी, जब 350-400 सीटें हमें नेशनल लेवल पे आई। हिमाचल की जहां तक बात है, देखिए हिमाचल का Election काफी हद तक उत्तराखंड के Election से आप उसकी तुलना कर सकते हैं। आप आप लोग को भी मतलब जो इंटरेस्ट कायम करने के लिए जरूरी हो जाता है कहना कि क्लोज फाइट है, क्लोज फाइट है। और कई बार छोटे राज्यों का इतिहास भी ऐसा है कि वहां चूंकि एक बार एक पार्टी की सरकार बनी है, दूसरी बार दूसरी पार्टी की, ये कहना ये कहने में अच्छा लगता है। लेकिन इस बार जो हमारा कैंपेन था रिवाज बदलेगा, वो रिवाज बदलेगा क्योंकि लोगों ने जो डिलीवरेंस मैकेनिज्म है, जो सोशल वेलफेयर स्कीम्स जो बेहतर तरीके से लागू हो पाते हैं डबल इंजन सरकार के द्वारा, उसका जो है परिणाम देखा है। और मुझे लगता है कि हिमाचल में भी एक बहुत ही इजी विक्ट्री जिसको कहते हैं, 40 सीटें हमें प्राप्त होने वाली।
ठीक है, मैं तुहिन आपके पास आऊंगी। हमारे साथ मोहित प्रेम शर्मा जुड़े हुए हैं, शिमला से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। मोहित शर्मा जी, जिस तरह से हम बात भी कर रहे हैं कि हिमाचल प्रदेश में क्या आप भी मान रहे हैं कि सबसे ज्यादा दिलचस्प चुनाव इस बार देखने को मिल रहा है, जिस तरह के अनुमान, जिस तरह की टक्कर, और मैं कहूं कि कहीं ना कहीं हिमाचल में जिस तरह मुद्दों की गूंज भी सुनाई दी है इस बार, आप मान रहे हैं इस बार का चुनाव काफी रोमांचक?
आ, बिल्कुल, देखिए इस बार जो हिमाचल प्रदेश का चुनाव है वो रोमांचक होने वाला है और बेहद जो पहले जो चुनाव हुए हैं उनसे बहुत अलग हटके होने वाला है, क्योंकि अब तक जो ट्रेंड चला आ रहा है हिमाचल प्रदेश में कि एक बार पिछले अगर सैंतीस सालों की बात करी जाए कि एक बार बीजेपी की सरकार और एक बार कांग्रेस की सरकार, तो बीजेपी फुल कॉन्फिडेंस में नजर आई इस बार कि वो ट्रेंड इस बार टूटेगा जरूर। कांग्रेस कह रही है कि वो रिवाज बरकरार रहेगा। दोनों ही दलों ने दोनों ही दलों ने अपना पूरा जोर लगाया प्रचार में भी और कोई कमी नहीं छोड़ी जनता की नब्ज टटोलने में भी। तो ऐसे में अब जो नतीजे आ आएंगे, अब थोड़ी ही देर बाद जो नतीजे लगभग लगभग साफ होते जाएंगे, तो उसके बाद जनता का जो फैसला है वो जो है वो सामने आ जाएगा। लेकिन मुद्दों की अगर बात कर ली जाए तो हिमाचल प्रदेश में सबसे बड़ा मुद्दा ओपीएस का रहा है। ओपीएस जो है वो जो संगठन है उसने पहले ही साफ कर दिया था कि जो उसके पक्ष में रहेगा, उसके समर्थन में रहेगा, वो उसको समर्थन अपना देगी, उसको वोट करेगी। तो कांग्रेस यहाँ पर जो उसका कांग्रेस का जो मैनिफेस्टो था उसमें ओपीएस को एक मुद्दा बनाया गया था कि सत्ता में आने के बाद ओपीएस लागू किया जाएगा। बीजेपी जो है वो अंतिम दौर तक प्रचार में खामोश रही ओपीएस के मुद्दे पर, तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। इसके अलावा जिस तरह से हिमाचल प्रदेश में हमने देखा है और खासतौर पर पिछले दो से तीन Election में जो देखा है कि वोटिंग जो मतदान का जो वो रहता है कि किस बेस पर मतदान है, तो मुद्दे तो रहते ही हैं, लेकिन यहाँ पर व्यक्तिगत रूप से पर्सनल वोटिंग भी होती है, यानी जो उम्मीदवार है उसका व्यवहार कैसा है, उसका उसका जो काम करने का तरीका कैसा है, जनता के बीच कितनी बार गया है, मेल मिलाप कैसा है, तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर रहता है जब कोई भी मतदाता मतदान करता है, मत का इस्तेमाल करता है। निश्चित रूप से लगता है कि शायद प्रत्याशियों को नींद नहीं आई थी कल, कल नहीं आई होगी, और उनके साथ साथ जो उनके समर्थक हैं उनको भी शायद नींद नहीं आई होगी। बहुत बड़ा दिन आज का हिमाचल प्रदेश की राजनीति के लिए।
बिल्कुल, बहुत बड़ा दिन, क्योंकि आज जनता के फैसले का दिन है और जाहिर तौर पर जो मतगणना का काम चल रहा है उसे लेकर थोड़ी देर में रुझान आने शुरू होंगे और हलचल वहां क्या है ये जानना अभी बहुत ज्यादा जरूरी है। आ, हमारे सहयोगी अखिलेश सुमन अहमदाबाद से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अखिलेश, आप हमें बताइए, डाक मतपत्र की जो गिनती है वो पूरी हो चुकी है, अब जो EVM है क्या उनकी गिनती, उनकी काउंटिंग शुरू हो चुकी है? फिलहाल क्या चल रहा है बताइए।
पवन के पास चलते हैं, अखिलेश से फिलहाल संपर्क नहीं हुआ है। पवन, आप बताइए क्या अपडेट है फिलहाल मतगणना को लेकर वहां?
प्रीति, बिल्कुल मैं आपको अपडेट ही देने वाला हूं कि ये जो मतपत्र हैं, जो डाक मतपत्र है, उनकी गिनती पूरी हो गई और उसका ट्रेंड भी हमारे सामने है। बीजेपी को 21 सीटों पे इसमें बढ़त है और कांग्रेस को 27 सीटों पे बढ़त है। हिमाचल प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो ये बड़ा संकेत है क्योंकि बैलेट पेपर है। यहाँ के कर्मचारियों में ओपीएस बड़ा मुद्दा रहा है, तो इसमें ये स्पष्ट तौर पे सामने आ गया कि ज़्यादा कर्मचारी कांग्रेस की तरफ को ओपीएस के मुद्दे पर उनकी तरफ है, तो रुझान में वो सत्ताईस सीटों पर उनको आगे मिला है। ये EVM खुलने शुरू हो गए हैं प्रीति, और मैं आपको अपडेट ये दे रहा हूँ कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जो है सिराज सीट है मंडी जिला की, उसमें अभी आगे चल रहे हैं। सुखविंदर सिंह सुक्खू कांग्रेस की तरफ से जो है वो कैंडिडेट हैं, सीएम कैंडिडेट भी हैं, दावे दावे अपने ठोक रहे हैं, वो भी वो आगे चल रहे हैं। एक बीजेपी के जो यहाँ मंत्री हैं, कैबिनेट मंत्री सुरेश भारद्वाज, शिमला के साथ कसुम्पटी विधानसभा सीट है, वो पीछे चल रहे हैं अभी जो शुरुआती ट्रेंड है हमारे सामने है। बाकी ट्रेंड आने शुरू हुए हैं प्रीति, तो ये रुझान आते रहेंगे और EVM क्योंकि खुल गए हैं तो अगले एक दो घंटों में हमारे सामने ये चीज़ें होंगी। आ, मैं बड़ी बात कहूँगी, जैसे आ, हमारे जो कांग्रेस के प्रवक्ता पंकज जी हमारे साथ बैठे हैं, उन्होंने बात की थी कल शाम को। मैंने जो स्वर्गीय वीरभद्र सिंह जी की पत्नी है प्रतिभा सिंह जी, उनके साथ मैंने इंटरव्यू किया, उनसे मैंने बातचीत की। बड़ी बात मैं आपको बताना ये चाहूँगा कि उन्होंने स्पष्ट तौर पे कल पहली बार कहा कि हाँ, मैं स्वर्गीय वीरभद्र सिंह जी की लीगेसी को आगे ले जाना चाहती हूँ। तो आ, मतलब ये कि जो सीएम की रेस कांग्रेस के अंदर चल रही है, बहुत सारे कैंडिडेट है, कुछ वरिष्ठता की बातें हो रही हैं, उसमें जो प्रतिभा सिंह जी की तरफ से किया गया है कि अगर हाईकमान ने और प्रदेश की जनता ने चाहा तो मैं लीड करने के लिए तैयार हूं। तो उनकी तरफ से कहा गया कि मैं बिल्कुल तैयार हूं अगर मुझे जिम्मेदारी दी जाती है। तो ये ये मैं कह रहा हूं कि हालांकि कांग्रेस के अंदर ये बहुत सारी बातें चल रही हैं सीएम कैंडिडेट को लेकर, तो उन्होंने कल जाहिर तौर पर स्पष्ट तौर पर मेरे साथ ये बातें कही कि उस काम को जो विकास कार्य स्वर्गीय वीरभद्र सिंह ने किए थे उसको मैं आगे बढ़ाना चाहती हूँ, ये उन्होंने मेरे साथ बातचीत में कहा। बाकी ये ट्रेंड आएंगे प्रीति। और बीजेपी की तरफ से खास बात और बता दूं कि चाहे बीजेपी का दफ्तर हो, यहाँ का दीप कमल जो हो, चाहे कांग्रेस का दफ्तर हो, वहां पे अभी सन्नाटा है, कम लोग हैं प्रीति वहां पे अभी, क्योंकि जाहिर तौर पे सबकी नजरें टीवी स्क्रीन पर हैं, सब लोग वहां पे ट्रेंड देख रहे हैं, तो जाहिर तौर पर धीरे धीरे ये बढ़ेगा, जिस तरफ जाएगा तो लोग जो है वो पार्टी ऑफिस की तरफ आना।
अभी दिया है जी, हाँ। ठीक है,
पर फिलहाल अभी की स्थिति बताऊं तो वहां कम कम लोग हैं दोनों पार्टी ऑफिस में, और टीवी स्क्रीन पे सब देख रहे हैं कि किस तरफ को हिमाचल प्रदेश की जनता ने अपना फैसला।
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, हम हम थोड़ी थोड़ी देर में ही पवन आपके पास तमाम अपडेट के लिए आएंगे। आपने जो डाक मतपत्र हैं उनका जो रुझान है वो बताया, और अदिति जैसे पवन कह भी रहे हैं कि अभी सन्नाटा है कार्यालय में और गुजरात में ठीक इसका उल्टा दिख रहा है, तो आपको क्या लग रहा है कि अभी भी, मैं इसीलिए बार बार कह रही हूँ कि बहुत दिलचस्प चुनाव है, बहुत दिलचस्प चुनाव है, यही दिख रहा है। और अभी क्या आपको लग रहा है, अभी प्रतिभा सिंह का जिक्र किया, सुक्खू का जिक्र कर रहे हैं, एक तरफ विक्रमादित्य भी हैं, हिमाचल में कांग्रेस के लिए आज से मैं कहूँ ज्यादा चैलेंजेस खड़े हो रहे हैं, आज के बाद ज्यादा चैलेंजेस होंगे। अगर वो जीतती दिख रही है तो लोगों को अपने साथ बनाए रखना वो बड़ा चैलेंज होगा।
देखिए, जीतना हारना ये अभी कहना बहुत मुश्किल है। मुझे नहीं लगता कि अभी किसी तरह का भी हम लोगों को कोई भी इंडिकेशन मिल रहा है कि कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। हो सकता है प्रतिभा सिंह को पहले से इल्हाम हो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी हमें, अभी लोग चाय पी रहे हैं, पराठे खा रहे हैं, अपना खा पी के फिर हिमाचल में अपने पार्टी के दफ्तर आएंगे। निश्चित रूप से ओपीएस, जैसा कि आपके रिपोर्टर ने भी बताया हमको, हिमाचल में ओपीएस एक बहुत बड़ा मुद्दा है, पंकज जी भी बता रहे थे।
हम्म
और हिमाचल में सरकारी कर्मचारी भी बहुत तादाद में हैं, क्योंकि एक पहाड़ राज्य में उतनी ज़्यादा इंडस्ट्री, उतना ज़्यादा प्राइवेट इन्वेस्टमेंट होता नहीं है और सरकार को ही नौकरी देनी पड़ती है। तो हिमाचल उसका एक, मतलब उसका एक उदाहरण है। उसके अलावा हिमाचल के और इंडिसेस अगर हम देखें तो एजुकेशन बहुत हाई डिग्री पर है। वहाँ पर मेरे ख्याल से 98% लिटरेसी है और जो उनका स्कूल का मॉडल है, जो कि वाई एस परमार और इस तरह के लोगों ने बनाया था, वो बहुत ही सफल रहा है।
हम्म
तो हिमाचल में मतलब बहुत ही जागरूक वोटर है और ये मेरे ख्याल से टर्नआउट में भी दिखता है, क्योंकि 75% टर्नआउट कम ही राज्यों में होता है।
हम्म
इतनी सर्दी में लोगों का बाहर आना और वोट डालना और महिलाओं का वोट डालना, अब महिलाएं इतनी बड़ी तादाद में क्यों आई हैं, इसका इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं।
हम्म
भाजपा सरकार ने काफ़ी कुछ किया है महिलाओं के लिए, लेकिन प्रियंका गांधी और प्रतिभा सिंह के रहने से भी हो सकता है कि ये एक फैक्टर रहा हो।
बिल्कुल, ये भी समझना होगा, देखना होगा। अभी हम अहमदाबाद चल सकते हैं, अखिलेश सुमन हमारे साथ जुड़ गए हैं। अखिलेश, आप बताइए क्या अपडेट आप दे रहे हैं? पवन ने शिमला से हमें बताया है कि डाक मतपत्र जो है गिनती पूरी हो गई है, उनका ट्रेंड भी साझा किया है। फिलहाल गुजरात में क्या चल रहा है, और जैसा पवन बता रहे हैं कि सन्नाटा है कार्यालय में वहां, आप जरा बताइए क्या वहां किसी तरह के जश्न की तैयारी या हलचलें बीजेपी और कांग्रेस कार्यालय में?
हाँ, देखिए, निश्चित तौर पे हमें जो सूचना मिली है कि बीजेपी और कांग्रेस कार्यालय दोनों जगह पे अभी बहुत ही कह सकते हैं कि गंभीरता से वोटों का विश्लेषण हो रहा है। हालांकि जो शुरुआती ट्रेंड रहे हैं, शुरुआती ट्रेंड में बीजेपी को काफ़ी बढ़त दिख रही है। तकरीबन एक सौ चौंतीस सीटों के ट्रेंड हमको पता चले हैं, वो जिसमें कि करीब करीब 120 बीजेपी के पक्ष में है और लगातार वो बढ़ता जा रहा है, जो चुनाव आयोग की जो जानकारी है उसके मुताबिक। और देखिए, जो सबसे एक सबको लग रहा था कि हार्दिक पटेल का क्या होगा, हार्दिक पटेल सौराष्ट्र से खड़े हैं और हार्दिक पटेल पहले कांग्रेस में थे, कांग्रेस के अध्यक्ष भी थे गुजरात में और उसके बाद वो बीजेपी में गए, तो लोगों को यह लग रहा था कि हार्दिक पटेल का भविष्य थोड़ा सा डामाडोल है। लेकिन अभी जो ट्रेंड आ रहे हैं, हार्दिक पटेल अभी आगे चल रहे हैं, लेकिन उनके साथ उसी उन्हीं उसी पीढ़ी के, नौजवान पीढ़ी के अल्पेश ठाकोर थे। अल्पेश ठाकोर कांग्रेस बीजेपी में गए हैं, लेकिन अल्पेश ठाकोर अहमदाबाद दक्षिण से अभी पीछे चल रहे हैं। लेकिन उसके अलावा जो कह सकते हैं कि भूपेंद्र पटेल जो मुख्यमंत्री हैं वो आगे हैं, हर्ष सांघवी जो गृह मंत्री हैं वो आगे हैं, जिग्नेश मेवानी अभी कांग्रेस के जो हैं अभी अभी आगे चल रहे हैं। लेकिन अभी देखना होगा कि आगे जिस तरीके से ट्रेंड बढ़ रहे हैं उस ट्रेंड में किस तरह की स्थिति होगी। निश्चित तौर पे अभी जो बैलेट पेपर, जो पोस्टल बैलेट है, पोस्टल बैलेट की गिनती अभी अभी जस्ट पूरी हुई है और EVM मशीन में लोग एंटर कर रहे हैं, EVM मशीन की काउंटिंग शुरू हो रही है। तो कह सकते हैं कि जो पोस्टल बैलेट के जो रुझान है वो पोस्टल बैलेट के रुझान हमने आपको बताए हैं। EVM के जो रुझान होंगे अभी थोड़ी देर में पता चलेंगे। प्रीति।
बिल्कुल अखिलेश, जो तमाम रुझान है उनको लेकर आप अपडेट दे रहे हैं, लगातार हम आपके पास अपडेट के लिए आते रहेंगे। तोहिन सिन्हा के पास एक बार चलते हैं। तोहिन, मोटे तौर पर जो बहुत ही शुरुआती रुझान है वो हमें दिख रहे हैं, लेकिन हिमाचल को लेकर मैं आपसे कमेंट करना चाहूंगी। आप प्रो इनकम्बेंसी की जब बात कर रहे हैं गुजरात में, आपको लग रहा है क्या कि हिमाचल का भी जो रिजल्ट है वो कहीं ना कहीं गवर्नेंस को लेकर आप मानेंगे वो मैंडेट होगा, जो भी रिजल्ट रहेगा?
जी बिल्कुल, आपने <clears throat> आप ही के डेटा पे अगर मैं जाऊं तो 15% जो है महिलाओं का की संख्या अधिक थी वोटर्स में। तो महिलाएं जो है पिछले 8 वर्षों में नल से जल कार्यक्रम जहां लगभग सभी घरों पर, हिमाचल का इस वक्त मेरे पास आंकड़ा नहीं है लेकिन गुजरात में तो 100% कवरेज हो चुका है नल से जल कार्यक्रम के तहत। स्वच्छ भारत हो, उज्ज्वला स्कीम हो, सबसे ज्यादा जो लाभान्वित वर्ग है वो तो महिलाएं होती हैं। तो ये एक और इंडिकेटर है कि किस ओर ये वोट जाने वाले हैं। जहां तक ओपीएस की बात आती है, देखिए ओपीएस जो है हटाया गया था 2004 से पहले। कांग्रेस का दोहरापन आप देखिए, 2004 से 2014 तक जब वो सरकार में थे तब तो उन्होंने कभी इस विषय पर बात नहीं की। तो आज जनता भी जानती है कि कांग्रेस के कथनी और करनी में बहुत बड़ा अंतर है। और दूसरा जो अनेक छोटी-छोटी बातें मैं अगर आपको बताऊं, देखिए जब ड्रोन, ड्रोन्स के जरिए हिमा, हिमाचल जो है एक पहाड़ी क्षेत्र है, जब सबसे दूर दराज गांवों में जब वहां वैक्सीनेशन के कार्यक्रम हुए और जहां लोगों को वैक्सीन, वैक्सीनेट किया गया दूर दराज के गांवों में ड्रोन्स के द्वारा वैक्सीनेशन वैक्सीन पहुंचाई गई, तो ये छोटी-छोटी बातें जो है लोगों को याद रहती है जब वो वोट, वोट डालने जाते हैं कि किस प्रकार से प्रशासन और पूरी जो, जो प्रशासन व्यवस्था है पिछले 8 सालों में बदली है। और विशेष तौर पर इसका लाभ जो है उन सरकारों में ज्यादा, उन राज्यों में ज्यादा देखने को मिलता है जहां डबल इंजन की सरकार है, क्योंकि वहां समन्वय बेहतर है।
ठीक है राकेश जी, अब मैं अगर ट्रेंड को लेकर बात करूं तो शुरुआती रुझान है, बहुत ज़्यादा हम उसमें डीपली नहीं जा सकते, लेकिन अभी तक जो रुझान हम देख पा रहे हैं वो बहुत कुछ एग्जिट पोल की तरह ही शुरुआत में जाते दिखाई दे रहे हैं। आपको क्या लग रहा है, आज किसी भी पार्टी की सरकार बने हिमाचल में और गुजरात में, चैलेंजेस को लेकर आप फिलहाल क्या कहेंगे? जनता के लिहाज से चैलेंजेस क्या होंगे सभी पार्टियों का?
देखिए, मैं पहले गुजरात की बात करूं तो गुजरात में Bharatiya Janata Party के सामने कोई ऐसी खास चुनौती इसलिए नहीं दिखाई दे रही क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे मुद्दों को और जातिगत समीकरणों को सेटल किया जा चुका है।
हम्म
तो गुजरात में Bharatiya Janata Party के सामने ऐसी कोई चुनौती नहीं कि अगला पाँच साल उसका कैसे गुजरेगा, नंबर एक। नंबर दो, गुजरात में Bharatiya Janata Party के साथ चुनौती इसलिए भी नहीं है क्योंकि गुजरात के दो बड़े चेहरे जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय फलक पे हैं, तो गुजरातियों के लिए इस बात का भी गौरव है कि हमारा हमारे राज्य का व्यक्ति अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में गुजरात का नाम कर रहा है और राष्ट्रीय स्तर पे भी उनका बड़ा अच्छा वो नाम है। तो गुजरातियों के लिए गौरवशाली एक जो स्थितियां होती हैं वो बड़ा मायने रखती हैं। और इसके पीछे एक बड़ा उदाहरण अपन ये देख सकते हैं कि आप तीन चुनाव को देखिए, जब पहली बार सोनिया गांधी जी की तरफ से आदरणीय narendra modi जी के लिए टिप्पणी की गई मौत का सौदागर, उसका रिएक्शन बहुत ख़राब आया।
हम्म
दूसरे चुनाव में जब मणिशंकर अय्यर जी की तरफ से टिप्पणी की गई उसका रिजल्ट भी बहुत ख़राब आया। और इस बार मल्लिकार्जुन जी की तरफ से जब टिप्पणी की गई तो मुझे लगता है उसका ही जो अभी शुरुआती रुझान दिखा रहा है वो एक तरह से उसका एक संकेत दिखाई दे रहा है।
हम्म
तो गुजरात के लिए narendra modi जी ने एक सेटअप तैयार कर दिया है गौरव का। तो सारे लोग जैसे एक तांगे का घोड़ा होता है ना कि उसको इस चौराहे से उस चौराहे दिखाई देता है, तो गुजरात के लोगों का जो पॉलिटिकल समझ है वो पूरी तरह से यही गौरवशाली स्थितियों की बना दी गई है।
हम्म
इसलिए बाकी मुद्दों को लेकर कोई बड़ी चुनौती आई है गुजरात में सरकार के सामने मुझे नहीं लगता है।
ठीक है।
हिमाचल प्रदेश में जरूर उसके सामने चुनौती ये होगी कि जब दोबारा आएंगे Bharatiya Janata Party की सत्ता यदि वापसी करती है तो उसके सामने चुनौती ये होगी कि हमको अब जो आने वाली स्थितियां हैं उनसे कैसे निपटा जाए।
हम्म
तो दूसरा, कांग्रेस के सामने एक चुनौती ये होगी कि अब कांग्रेस का लीडरशिप को कैसे डेवलप किया जाए वहाँ पे।
बिल्कुल।
जैसे बार बार एक बात ये कही जाती है कि यदि गुजरात हिमाचल प्रदेश में प्रियंका जी ने प्रचार किया तो उसको लेके बात की जाए तो गुजरात में भी प्रियंका जी क्यों नहीं गई, उत्तर प्रदेश में प्रियंका जी प्रचार करने गई थी तो कांग्रेस किस स्थिति में थी।
हम्म
तो हमें लगता है फिर अलग अलग मापदंड अपना के नहीं करना चाहिए। लीडरशिप तो लीडरशिप होता है और लीडर जो है रा, राष्ट्रीय स्तर का जो नेता होता है उसका हर स्टेट में एक बराबर स्टेक होना चाहिए।
हम्म हम्म ठीक है। और अदिति जी, इन चुनाव से क्या हम, जैसे आपने अभी हिमाचल को लेकर कही कि बहुत जागरूक है वहाँ वोटर, क्या हम इन चुनाव से एक और संकेत देखें कि वोटर जागरूक भी है और उसके साथ साथ समझदार भी हुआ है? क्योंकि आखिरी वक्त तक आज बहुत ज़्यादा मिजाज हम वोटर का समझने में, वो सटीक विश्लेषण हम कर पाने में नाकाम होते हैं, तो हम माने कि इस हिसाब से भी समझदार हुआ है वोटर आज?
मेरे ख्याल से समझदारी आ, उनकी परिस्थितियों से आती है। तो समझदारी में उदाहरण के तौर पर सुखविंदर सुक्खू जो कि कांग्रेस के कैंपेन कमेटी के, के चेयरमैन हैं, उन्होंने हमसे कहा कि वो उन्होंने एक कंसिडर्ड डिसीजन लिया है कि वो narendra modi पर किसी तरह की टिप्पणी नहीं करेंगे।
हम्म
कांग्रेस में कैंपेन यदि आप देखें तो वहाँ पर हिमाचल में narendra modi के खिलाफ कोई बात नहीं हुई है, बात हुई है हाइपर लोकल इश्यूज़ पर।
हम्म
और यही चीज़ हम गुजरात में भी देख रहे हैं कि किस तरह से मंत्री मुख्यमंत्री का परिवर्तन हुआ, विजय रूपाणी को हटाया गया और एक ऐसे आदमी को भूपेंद्र भाई पटेल को मुख्यमंत्री बनाया गया जिसने कि पहली बार इस बार एमएलए का चुनाव लड़ा था।
हम्म
उसके पहले वो ज़्यादातर लोकल चुनाव लड़ते आए थे। तो ये हमें ये बताता है कि ज़्यादा से आने वाले समय में ट्रेंड यही है कि लोकल इश्यूज़ पर बहुत ज़्यादा सरकार नज़र डाल रही है, चाहे किसी कोई भी सरकार हो, कांग्रेस की सरकार हो या बीजेपी की सरकार हो या किसी और पार्टी की सरकार हो।
ठीक है, पंकज जी और तुहिन से एक एक छोटा छोटा कमेंट ले लेते हैं। पंकज जी, मैं हिमाचल को लेकर ही आपसे फिलहाल बात करूंगी। कहीं ना कहीं हिमाचल में क्या आप मानते हैं कि आज जिस तरह की स्थिति रहती है, कांटे का मुकाबला जो वहां दिखाई दे रहा है, आपके लिए थोड़ी ना कहीं ना कहीं एक चुनौती खड़ी हो रही है? जिस तरह से मैंने लीडरशिप को लेकर बात कही, जाहिर तौर पर आप कह रहे हैं, लेकिन जो आपके तमाम नेता हैं वो जिस तरह की प्रतिक्रिया दे रहे हैं उससे लग रहा है कि हर एक के मन में ये बात है कि उन्हें कहीं ना कहीं मौका मिलेगा। तो आपको लग रहा है एक चैलेंज होगा आपके लिए आज से उन्हें मनाना, उन्हें साथ रखना?
प्रीति जी, राजनीति में अगर महत्वाकांक्षा है तो ये कोई अपराध नहीं है। लोग चाहते हैं कि उन्हें आगे बढ़ने का मौका मिले, उन्हें कुछ कर दिखाने का मौका मिले। बहुत से वरिष्ठ लोग हैं कांग्रेस में और वो सभी सक्षम हैं, लेकिन जो पार्टी का नेतृत्व आदरणीय खड़गे जी, प्रियंका जी और जो बाकी लोग हैं मिलके तय करेंगे, वहां के विधायक मिलके तय करेंगे। मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई बहुत दिक्कत होने वाली है। और आप अभी जिस तरह से हिमाचल का पूरा माहौल है उसमें रिवाज बरकरार रहेगा, इसमें भी कोई शक नहीं है। किसी तरह की चुनौती नहीं आने वाली। जिस ओपीएस को लेकर बहुत ज्यादा बातें कही जा रही, जिसमें Bharatiya Janata Party को जवाब देने को तैयार नहीं है, वो राजस्थान में, झारखंड में, छत्तीसगढ़ में जहां जहां कांग्रेस की सरकारें हैं वो हमने लागू कर दिया है। तो चुनौतियां जो है उसका हमारे पास पूरा एक कार्यक्रम है, एक रोड मैप है, जो गारंटियां दी गई हैं, दस गारंटियां दी गई हैं, उन दसों गारंटियों को कैसे हम पूरा करेंगे उसका पूरा ब्लूप्रिंट तैयार है।
हम्म
मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्कत होने वाली है और हमारे सभी कांग्रेस के जो नेता हैं वो एक पिच पर हैं, आप निश्चिंत रहे।
बिल्कुल। केतन जोशी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। केतन जी, गुजरात में जब हम बात कर रहे हैं और अभी जैसा राकेश जी ने भी कहा चैलेंजेस को लेकर, अगर मान लीजिए यहाँ एक पार्टी और जिस तरह से जो ट्रेंड दिख रहे हैं और अब रुझान आना शुरू हो रहे हैं, आपको क्या लग रहा है कि बीजेपी के सामने चैलेंज क्या है? ठीक है, मान लीजिए अगर बीजेपी जीतती है और पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनती है, जीत का आंकड़ा भी अच्छा रहता है, क्या स्थानीय लीडरशिप को तैयार करना, उस तरह की एक चेहरे को मान्यता दिलाना, ये भी एक कहीं ना कहीं चुनौती आपको लग रहा है बीजेपी के सामने गुजरात में है?
देखिए, चेहरे की मान्यता के ऊपर अगर हम बात करें तो गुजरात सिर्फ पिछले दो दशक से दो ही चेहरे को जानता है, narendra modi और गृह मंत्री अमित शाह। ये दोनों चेहरों के ऊपर ही चुनाव लड़ा जाता है और दूसरी ओर वो जो भी चुने मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार के तौर पे, जैसे कि narendra modi के बाद आनंदीबेन पटेल आए, फिर विजय रूपानी आए और अब एक बार ही सिर्फ एमएलए बने थे वो भूपेंद्र पटेल आए। लेकिन दूसरी ओर जो कांग्रेस के लोग जो है यहाँ पे, उनको काफी सारे लेसन सीखना पड़ेगा हर चुनाव के बाद, क्योंकि आम आदमी पार्टी ने भी अपना मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित किया और जैसे अभी जो डिस्कशन भी हुआ कि हिमाचल प्रदेश में narendra modi के खिलाफ कुछ नहीं बोला गया कांग्रेस की ओर से और स्थानीय मुद्दों के ऊपर ही लड़े, लेकिन पिछले पांच साल से और एक तरह से कहें तो पिछले 27 साल से कांग्रेस ये तय नहीं कर पाई कि उनका मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार कौन होगा। दूसरी ओर एक और चीज जो मैं कहना चाहूंगा कि वो जो जैसे हिमाचल प्रदेश में ओपीएस एक बड़ा मुद्दा था और कांग्रेस ने उसको बखूबी भुनाया भी था, लेकिन गुजरात में भी कई ऐसे सारे मुद्दे हैं लेकिन वो कांग्रेस आ, आगे नहीं ले पाती। जैसे कि आम आदमी पार्टी ने एजुकेशन का एक मुद्दा उठाया था कि बहुत सारा प्राइवेटाइजेशन एजुकेशन पे हुआ है, मेडिकल पे हुआ हुआ है, लेकिन कांग्रेस वो सारे मुद्दों को कहीं ना कहीं एक तरह से आगे नहीं ले जा ला, ला पा रही।
जी।
और दूसरी ओर जो मुख्यमंत्री पद का उनका चेहरा जो होना चाहिए वो कभी भी वो नहीं कह पा रही। इस बार उनके जो नए प्रदेश प्रमुख है जगदीश भाई ठाकुर, उन्होंने कई बार ये इंडिकेशंस अपनी रैलियों में जरूर दिया कि ओबीसी का चेहरा भी उप मुख्यमंत्री हो सकता है, या फिर एक तरह से कहें कि आदिवासी जो नेता है उनके जो बड़े अनंत चौधरी वो भी हो सकते हैं उप मुख्यमंत्री।
हम्म।
लेकिन जो मुख्यमंत्री पद की जब बात आती है तब वो कांग्रेस जो लोगों के दिलो दिमाग में वो कहीं ना कहीं वो डाल नहीं पाती। और कांग्रेस जो अपनी जो अंदरूनी लड़ाई है, आज हम हार्दिक पटेल की बात करते हैं, वो कार्यकारी अध्यक्ष थे लेकिन वो काम मांगते थे तब वो उनको नहीं दिया जाता था, ऐसा उनका एक तरह से जो एलिगेशन था।
ठीक है। हम्म। जी।
लेकिन जो अभी की जो हम बात करें तो काफी सारे ऐसे मुद्दे थे जो कांग्रेस को उठाने चाहिए थे और वो नहीं उठाए, और अब रुझानों में साफ हो गया है क्योंकि जैसे आपके संवाददाता ने बताया कि 130 से भी आगे चल रही है बीजेपी।
जी।
तो साफ तौर पे लोग narendra modi और अमित शाह को ही जानते हैं और जो विकास जो उनको जो दिखता है लोगों को।
बिल्कुल, और कुछ ही पलों में और ज्यादा तस्वीर साफ होगी। केतन जोशी जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मेरे साथ जुड़ने के लिए। पंकज श्रीवास्तव जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया आ, मेरे साथ जुड़ने के लिए। अदिति और राकेश जी हमारे साथ आगे भी चर्चा में बने रहेंगे। तो क्या आ, हम देखें कि गुजरात और हिमाचल प्रदेश में किस तरह से जनता ने फैसला दिया है, कुछ ही पलों में यह साफ होगा। क्या गुजरात में बीजेपी रिकॉर्ड सातवीं बार सरकार बनाएगी या कांग्रेस और आम आदमी पार्टी सत्ता में सेंध लगाएगी? क्या हिमाचल में जो पांच साल में सरकार बदलने का ट्रेंड है वो जारी रहेगा या फिर इस बार रिवाज बदलेगा? इन सब पर नजर रहेगी और जो रुझान और नतीजे आएंगे उनका बारीक विश्लेषण Sansad TV पर लगातार जारी रहेगा। फिलहाल मुझे इजाजत, इजाजत दीजिए और बने रहिए Sansad TV के साथ। नमस्कार।